Hello friends, welcome to my rocking support YouTube channel. तो चैनल पे नए हो तो प्लीज़ एक बार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और बेल वाला आइकन भी थोड़ा सा प्रेस करके रखना। तो आज का वीडियो का टॉपिक होगा how to install Magento 2.4.1 on GoDaddy hosting server. Okay, चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहले आपको cPanel पे लॉगिन करना है। तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखे हैं how to how to login cPanel. Okay, देख लेना वहाँ से। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहले यहाँ पर हम लोग मेरा डोमेन का नाम यहाँ पर टाइप करेंगे, कैनवास का डॉट इन एन डॉट इन। देखो यहाँ पर मेरा वेबसाइट में कुछ अभी कुछ नहीं दिख रहा है, फॉरबिडन दिख रहा है। इसके बाद स्लैश देखे, डोमेन के बाद स्लैश देखे, यहाँ पर टाइप करना है cPanel. Okay, then enter. देखें यहाँ पर मेरा cPanel का लॉगिन पेज ओपन हो गया, ठीक है। यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पर डालना होगा। तो user name password, user name copy करते हैं, यहाँ से पेस्ट करते हैं, पासवर्ड भी कॉपी करके पेस्ट ही करते हैं। Then click on login button. Okay, login हो गया। अभी हम लोग आ, क्या बोलता है उसको, magento को install करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सर्च बार में, यहाँ पर सर्च बार में यहाँ पर आपको टाइप करना है एप्लीकेशन। देखो एप्लीकेशन टाइप किया, देखिए यहाँ पर एक एप्लीकेशन इंस्टॉलर बोल के ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करो। इसके बाद यहाँ से बहुत सारा एप्लीकेशन है, यहाँ से आप लोग कोई भी यहाँ पर यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन यहाँ से आप लोग install कर सकते हो। लेकिन हम लोग यहाँ पर magento को install करेंगे। तो magento यहाँ से देखो, देखो magento कहाँ है, हाँ, apps for e commerce and business, ठीक है। देखो यहाँ पे magento का लोगो दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करने से हो सकता है install, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से भी हो सकते हैं और यहाँ पर सर्च बार में, यहाँ पर सर्च ऑप्शन में जाके, सर्च ऑप्शन में जाके यहाँ पर आपको टाइप करना है magento, then enter मारना है। देखो तो भी आ जाएगा यहाँ से। तो Magento is open source e commerce shopping cart application initial released etcetera etcetera. उसके बाद यहाँ पर देखते हैं magento इन्फॉर्म एप्लीकेशन magento है, कैटेगरी ई कॉमर्स है, वर्जन 2.4.1। ओके, अभी install करेंगे। देखो राइट में आओ, यहाँ पर install this application button के ऊपर क्लिक करो। देखो वो वाला पेज आ गया, ठीक है। Then यहाँ से आप कौन सा डोमेन के अंदर magento को install करेंगे वो करना है आपको, वो यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर क्लिक करो। Then यहाँ से हम लोग करेंगे कैनवास का डॉट इन के ऊपर, ठीक है। Click on canvas का डॉट इन सिलेक्ट करते हैं और डायरेक्टरी यहाँ पर कुछ नहीं देंगे क्योंकि हम लोग कैनवास का डॉट इन वेबसाइट के अंदर हम लोग install करेंगे, कोई सब डायरेक्टरी नहीं होगा। यहाँ पर वर्जन आप लोग चूज़ कर सकते हो, तो मैंने 2.4.1 को ही चूज़ करते हैं। उसके बाद लैंग्वेज इंग्लिश, यहाँ पर यहाँ पर हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे। और यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र नेम, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र नेम देते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है, हम लोग का जो magento का जो प्रोडक्ट वगैरह ऑर्डर वगैरह जो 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 होता है एडमिन से हम लोग कंट्रोल कर पाएंगे वहाँ से। तो यहाँ पर यूज़र नेम एडमिन देते हैं और पासवर्ड भी हम लोग दे देते कोई भी एक।
आप लोग दे देना आप लोग का पासवर्ड। और यहाँ से हम लोग देंगे, चलो at the rate canvas dot in ही दे देते हैं, ठीक है। बाद में हम लोग ये वाला ईमेल हम लोग क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। देन वेबसाइट का टाइटल, वेबसाइट का टाइटल देते हैं canvas cut, okay, can sorry canvas, canvas cut, okay. Then थोड़ा नीचे आओ, राइट में देखो install बटन, बटन दिख रहा है, click on install button. Processing चल रहा है, ओके चलने दो। वाओ, एक एरर आ गया। One or more error have occurred, no change have been saved. Check the highlighted setting below and try again. Okay चलो चेक करते हैं, एक एरर है और यहाँ पर एरर आया है। यहाँ क्या बोल रहा है, the selected version 2.1.1 is not compatible with the selected option requirement PHP, PHP requirement यहाँ पर दिख रहा है, सोडियम को हम लोग को install करना होगा, ठीक है। तो फिर से हम लोग को लॉगिन cPanel का होम पेज में जाना है, ठीक है। देन cPanel पर लॉगिन पे यहाँ पर जा, जाते हैं और यहाँ पर, यहाँ पर फिर से हम लोग यहाँ पर टाइप करेंगे PHP, then select on select PHP version के ऊपर क्लिक करो। अभी मुझे क्या लगेगा, सोडियम लगेगा ना, सोडियम यहाँ पर सर्च करना है, तो कंट्रोल एफ करो, सोडियम, सोडियम, ओ हाँ मिल गया, देखो इसको टिक कर देते हैं, ठीक है। Okay success, module sodium saved हो गया, ठीक है। फिर से हम लोग इंस्टॉलेशन पेज में आते हैं magento का, तो यहाँ पर कुछ भी हम लोग चेंज वगैरह कुछ भी नहीं करेंगे। थोड़ा फिर से नीचे आ जाओ और क्लिक ऑन install बटन के ऊपर क्लिक करो। वाह, installing, okay I think पूरा install हो जाएगा, कोई भी एरर नहीं देके होना चाहिए बॉस। ओके install कंप्लीट हो गया, सक्सेसफुल भी हो गया, ठीक है। देखो कैनवास का डॉट इन, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, देखते हैं खुलता है क्या नहीं है। ओ माय गॉड, ओपन हो गया, वेबसाइट ओपन हो गया। उसके बाद हम लोग करेंगे एडमिन पैनल को ओपन करेंगे, तो क्लिक करके फिर से click open link in new tab करते हैं और magento का, magento का एडमिन पैनल भी ओपन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एडमिन पैनल, एडमिन पैनल का यूज़र नेम देते हैं और यहाँ पर पासवर्ड देते हैं, ठीक है। Then click on login button.
ओके वाह, सक्सेसफुल हो गया, ओपन हो गया, डैशबोर्ड भी हम लोग का ओपन हो गया, ठीक है। देन अलाउ करते हैं। ओके, ओपन हो गया, वेबसाइट भी हो गया मेरा और डैशबोर्ड भी मिल गया। उसके बाद हम लोग एक एक करके वीडियो बनाएंगे और अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेल वगैरह सब आप लोग देख सकते हो, ऑर्डर वगैरह देख सकते हो। यहाँ से जितना भी ऑर्डर आगे आएगा यहाँ से आप लोग देख सकते हो। कैटलॉग में जाके प्रोडक्ट कैटेगरी अपलोड कर सकते हो, कस्टमर, मार्केटिंग, कंटेंट, बहुत कुछ है। यहाँ से हम लोग एक एक करके देखेंगे, ठीक है। ओके चलो, stay home, stay safe, tata, bye bye. Please like, share and subscribe.